त्योहार वाली खास स्पेशल इंस्टेंट क्विक मिनटों में तैयार होने वाली jalebi recipe मैं स्मिता मागाड़े MultiKitchen Pune में आप सबका स्वागत करती हूँ। तो चलिए देखते हैं jalebi recipe खास त्योहार के लिए कैसे बनानी है। ये jalebi recipe खास आप सभी के लिए, त्योहार के लिए ये वीडियो तैयार किया गया है। ना इसमें हमने दही का यूज़ किया है, ना खमीर का, ना सोडा का, बस कुछ ही मिनटों में बनकर ढेर सारी जलेबी आप बना सकते हैं। ये जलेबी बनाने के लिए सबसे पहले हम चाशनी तैयार करेंगे। चाशनी बनाने के लिए यह दो कप चीनी ली है और दो कप चीनी के लिए एक कप पानी डाल देंगे या कटोरी का आप मेजरमेंट ले सकते हैं। और फिर इसे हम उबाल लेंगे चीनी को दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट बाद ये उबलने के बाद और दो से तीन मिनट हम इसे उबाल लेंगे। जब तक ये चाशनी एक तार के अंदर की नहीं बन जाती तब तक हमने इसे उबालना है अच्छी तरह से, आप देख सकते हैं। और फिर जलेबी बनाने के लिए यह लिया है आधा कप मैदा, आधा कप चावल का आटा, एक टेबलस्पून बेसन लिया है और इन सभी चीज़ों को एक बाउल में हम निकाल लेंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छी तरीके से। जैसे कि मैंने कहा, इसमें ना हमने दही मिलाया है, ना खमीर, ना सोडा, सुपर क्विक इंस्टेंट ऐसी ये जलेबी बनकर तैयार हो जाती है। सबसे पहले इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के लिए, पिंच ऑफ साल्ट डालना है और साल्ट डालने के बाद इसका और स्वाद बढ़े, ये जलेबी हमें लगे कि ये असली घी से तैयार की है, इसलिए इसमें एक टेबलस्पून घी डाल देंगे और घी डालने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे और घी डालने के बाद तुरंत ही इसमें डाल देंगे इनो का एक सैचे, पूरा सैचे डाल देंगे, एक टीस्पून हो जाता है ये, और इसमें मिक्स कर देंगे। और इसमें मैंने पानी यूज़ किया है एक कप और एक टीस्पून पानी मुझे लगा है। इसे मैं हाथ से ही मिक्स करूँगी ताकि इसमें गुठलियाँ ना रहे, इसलिए इसे हाथ से मिक्स करना मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। अगर स्पून से मिक्स करेंगे तो गुठलियाँ रह जाती है, इसलिए इसे हाथ से ही मिक्स करना है। और पूरा पानी एक कप और एक टीस्पून डालने के बाद आप देख सकते हैं इसका घोल किस तरह से तैयार हुआ है। इसी कंसिस्टेंसी में हमने घोल चाहिए, तभी जाके हमारी जलेबी अच्छी तरह फ्लो करेगी और जलेबी अच्छी बनेगी। ये घोल हमारा तैयार है। चाशनी हमारी उबाल के तैयार हुई क्या नहीं देखते हैं। बस एक तार के अंदर की चाशनी हल्की सी तार आ रही है, हल्की सी, तो समझ लेना चाहिए हमारी चाशनी तैयार है। मैंने टाइमिंग बता दिया है। चीनी मेल्ट होने के बाद और दो से तीन मिनट हमने उबालना है हाई फ्लेम पर।
हल्की सी अगर तार आए तो ये चाशनी का जो फ्लेम है हमने बंद कर देना है और फिर इसमें हम नींबू निचोड़ देंगे ताकि ये चाशनी हमारी क्रिस्टलाइज ना बने, बस पतली बनी रहे। इसलिए आधा नींबू निचोड़ना है इस चाशनी में। और नींबू निचोड़ने के बाद अगर आप कलर वाली जलेबी चाहते हो तो इसमें कलर डाल दीजिए, ये ऑप्शनल है कलर। अगर आपको पसंद है तो आप डाल दीजिए, ना पसंद है तो आप कलर स्किप भी कर सकते हैं। और इसे मिलाकर इसके ऊपर ढक्कन रख देंगे ताकि हमारी ये चाशनी जलेबी के लिए हमें गुनगुनी चाहिए, ठंडी नहीं चाहिए। और इसका स्वाद बढ़ाने के लिए एक टीस्पून इलायची पाउडर मिक्स कर लेंगे। इलायची पाउडर मिक्स करने के बाद इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। इसके ऊपर ढक्कन रखकर हम इसे साइड में रख देंगे। और सबसे पहले जलेबी का घोल जो तैयार हुआ है इसे हम पाइपिंग बैग में, और ये जलेबी का मोल्ड आता है इसमें भर लेंगे। ये जलेबी का इस तरह का मोल्ड आता है और पाइपिंग बैग यहाँ मैंने ग्लास में डाल दी है। और ग्लास में डालने के बाद इसमें ये घोल सबसे पहले हम डाल देंगे इस जलेबी वाले कंटेनर में। और इससे भी हम जलेबी तैयार करेंगे। और पाइपिंग बैग में भी ये घोल डाल दिया है और इस तरह से इसे नॉट बांध ली है अच्छी तरह टाइट ऐसी। और अभी दोनों इससे हम जलेबी तैयार करेंगे। तेल गरम किया है यहाँ। तेल गरम करने के बाद सबसे पहले मीडियम फ्लेम पर हम जलेबी डाल देंगे। जलेबी मीडियम फ्लेम पर इस तरह से डालनी है। ये जो जलेबी का कंटेनर है इससे भी आसानी हो जाती है जलेबी डालने में। आप देख सकते हैं किस तरह राउंड राउंड घोल बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। और जलेबी का जो लास्ट वाला स्टेप होता है उस समय जो टोक होता है उसे हमने अंदर की साइड खींच लेना है बीच में ही, और तभी जाके जलेबी को अच्छी तरह से शेप आ जाता है। आप देख सकते हैं किस तरह से जलेबी फ्राई हो रही है। मीडियम फ्लेम पर इसी तरह हम सभी जलेबी बना लेंगे। इस कंटेनर से भी जलेबी बहुत आसानी से तैयार हो जाती है। और जलेबी को अच्छी तरह फ्राई होने देंगे। लाइट ब्राउन कलर में हमने फ्राई करना है। और इसके बाद ये जलेबी की खास बात अगर आप नहीं जानते हो तो आज आप खास बात जान लो कि ये जलेबी जब राम भगवान जी वनवास से लौट के अयोध्या में आए थे तो ये खास जलेबी राम भगवान जी के लिए बनाई गई थी दिवाली के त्यौहार पर, तभी से दिवाली मनाई जाती है। इसलिए ये जलेबी सबसे पहले त्यौहार के लिए, दिवाली के लिए खास आप सभी के लिए ये स्पेशल रेसिपी इंस्टेंट क्विक ऐसी, ना इसे हमने आटे को भिगाया है ना रात भर रखा है, बस घोल तैयार किया और जलेबी फ्राई की और डाल दी इस चाशनी में। और चाशनी में बस एक सेकंड के लिए उलट पुलट कर देना है जलेबी को और फिर इसे निकाल लेना है। ये जो जो जलेबी फ्राई हुई है ये सभी जलेबी हम डाल देंगे चाशनी में। चाशनी में डाल के बस इसे उलट पुलट कर लेना है, एक सेकेंड के लिए छोड़ देना है और फिर निकाल लेंगे हम इन जलेबियों को चाशनी से। अभी हम पाइपिंग बैग से भी जलेबी तैयार करेंगे। बस थोड़ा सा आगे का नुकीला टोक हमने कट करना है और पाइपिंग बैग से आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया जलेबी तैयार हो रही है। जलेबी के मोल्ड से बढ़िया पाइपिंग बैग से जलेबी बहुत ही अच्छी बन जाती है और आप देख सकते हैं पाइपिंग बैग से जलेबी फूल भी रही है, इसलिए पाइपिंग बैग से भी आप बना सकते हैं बहुत ही बढ़िया जलेबी। यहाँ मैंने दो टाइप से आपको जलेबी कैसे बनानी है ये बताया है। आप ज़रूर ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कीजिए और MultiKitchen Pune चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। पाइपिंग बैग वाली जलेबी भी हमारी तैयार हुई, इसे भी डाल देंगे चाशनी में और इसे भी अच्छी तरह डुबाएंगे, डुबकियाँ इसे लगाएंगे और फिर निकाल लेंगे हम ये इंस्टेंट क्विक वाली, त्यौहार वाली, दीपावली स्पेशल वाली जलेबी। आप देख सकते हैं ये किस तरह से बनी है जलेबी, बहुत ही बढ़िया कलर आया है। इंस्टेंट क्विक, आप इसका शेप भी देख सकते हैं किस तरह से शेप आया है। हमने मोल्ड से भी बनाई है, पाइपिंग बैग से भी बनाई है। तो खास गर्मा गर्म जलेबी ये वीडियो बनाया गया है खास त्यौहार के लिए, आप सभी के लिए ज़रूर ज़रूर आप इस वीडियो को देखिए, ट्राई कीजिए। MultiKitchen Pune चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कॉल को क्लिक कीजिए, वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट और शेयर करना मत भूलिए और खाते रहिए, खुश रहिए।